हेलो गाइस, आज का हमारा टॉपिक है cyber crime. तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि cyber crime क्या होता है, means what is the cyber crime. तो cyber crime की डेफिनेशन में हम ये देखते हैं कि जो भी क्रिमिनल एक्टिविटीज होती हैं, जैसे फ्रॉड या ऑनलाइन हैकिंग, तो ये सारी चीज़ cyber crime में आती है। तो cyber crime, cyber crime is criminal activity that either target और uses a computer, a computer network और ए network डिवाइस। यानी जितनी भी जो भी क्राइम हो, यानी आप अपने सेल्फ मोटिवेशन के लिए जो भी है किसी दूसरों को इफेक्ट डालते हैं और इसको चीज़ों को नुकसान पहुंचाते हैं, वो cyber crime में काउंट किया जाता है। अब इसी में हम देखते हैं कि cyber crime कितने टाइप के होते हैं, यानी टाइप ऑफ cyber crime. तो देखते हैं, तो cyber crime में हम ये कह सकते हैं कि ईमेल के थ्रू हम फ्रॉड कर सकते हैं, आइडेंटिटी फ्रॉड कर सकते हैं, यानी किसी की दूसरी की आइडेंटिटी चुरा कर अपना बनाकर हम कोई दूसरी एक्टिविटी कर सकते हैं, criminal activity, theft of financial या कार्ड पेमेंट डेटा को चुरा कर हम अपने पेमेंट कर सकते हैं, theft and sell the corporate data, यानी दूसरी कंपनी के डेटा को हैक करके हम सेल आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट है how to protect, यानी ये जो cyber crime होते हैं, cyber crime को आप अपने से कैसे प्रोटेक्ट करेंगे, यानी जो cyber crime होते हैं, how to protect yourself against cyber crime. तो हमें कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा प्रोटेक्शन के लिए। कैसे? पहली चीज, अपने सिस्टम को अप टू डेट रखिए, यानी keep software and operating system updated, यानी keeping your software okay. And next, use antivirus software and keep it update. ये भी एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का यूज किया, क्योंकि कई जने ऐसे होते हैं कि वायरस का अटैक होता है, आपका सिस्टम डिस्ट्रॉय हो जाता है, या कई ऐसे वायरस होते हैं कि आपके सिस्टम में एंटर करके सारा डेटा क्या कर लेते हैं, चुरा लेते हैं। नेक्स्ट, यूज स्ट्रॉन्ग पासवर्ड। कभी भी आप पासवर्ड लगाते हैं तो इजी वे का पासवर्ड यूज मत कीजिए, ना अपना डेट ऑफ बर्थ लिखिए, ना मोबाइल नंबर। उसके अंदर हाई सिक्योरिटी भी, जैसे आप special symbol, number, text, capital, small, इन सब का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है never open attachment in spam mail. Spam mail में जो भी आपका ऐसा मेल आता है जो आपसे रिलेटेड है नहीं, लेकिन फिर भी आपके सिस्टम में आ जाता है, तो उसको ओपन ना कीजिए।
नेक्स्ट है हैकर्स एंड क्रैकर्स। ये डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए कि हैकर्स और ये क्रैकर्स होते क्या हैं। तो पहली चीज, जो हैकर्स होते हैं वो इंडिविजुअल एक पर्सन होते हैं जो स्पेशलिस्ट होते हैं, स्किल्स होते हैं इनके पास, यानी कंप्यूटर के बारे में बहुत सारी चीजें, ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में अच्छी तरह जानते हैं और ये गुड पर्सन होते हैं। अब इसी में दूसरा एक पर्सन होता है क्रैकर। क्रैकर भी एक पर्सन होता है जो अपने सेल्फ मोटिवेशन के लिए या पर्सनली रिक्वायरमेंट के लिए क्या करता है, गलत काम करता है। तो देखिए यहाँ पे आपके दो डायग्राम दिखाए, हैकर्स क्रैकर दिखने में तो दोनों एक जैसे हैं, लेकिन जो हैकर्स होता है वो ओपनली वर्क करता है, टेक्निकल स्किल का यूज करता है, और क्रैकर्स होते हैं वो छुप कर वर्क करते हैं, ठीक है, बिना किसी को बताए कि मैं क्या कर रहा हूं। इसी के अंदर हम दो तीन चीजें और देखते हैं कि हैकर्स एंड क्रैकर्स में मेन डिफरेंस क्या होता है। Hackers are kind of good peoples और same as it is cracker are kind of bad peoples. Hackers में होता है does hacking for the good purpose and obtain more knowledge for it. They generally find loophole in the system and help them to cover the loophole. जबकि क्रैकर्स क्या करते हैं, उन्हीं लूप होल का यूज करके, इस्तेमाल करके अपने जो भी चीजें अनऑथेंटिकेशन, अनऑथराइज जो भी अपने पर्सनल रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने की करता है, यानी किसी के अकाउंट से पैसे चुराना या किसी की इंफॉर्मेशन को चुरा कर सेल आउट कर देना, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब इसी में हम एक चीज पढ़ते हैं, what is the e governance. E governance क्या होता है? ई गवर्नेंस का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस, यानी e governance expanded to electronic governance is the integration of information and communication technology, यानी ICT in all the process with the aim of enhancing government ability to address the need of the general public. यानी अगर आप गवर्नमेंट के पास नहीं पहुंच पा रहे, अगर आप उनकी सर्विसेज का यूज नहीं कर रहे, तो गवर्नमेंट आपके पास पहुंचेगी। कैसे? ऑनलाइन के थ्रू। तो गवर्नमेंट सारी फैसिलिटी, चाहे आपके इनकम टैक्स हो या रिजर्वेशन हो या ई टेंडर हो, कोई भी हो, आपको जाने की जरूरत नहीं है, आप घर बैठे बैठे सब कुछ ऑनलाइन एक्सेस कर सकते हैं। तो आजकल तो ये जो गवर्नमेंट की बिलिंग है, ये सब के सब आप ऑनलाइन कर सकते हैं, पे कर सकते हैं। नेक्स्ट है इसके फायदे क्या हैं, बेनिफिट ऑफ ई गवर्नेंस। फायदे तो बहुत हैं इसके। सबसे पहली चीज, कोई भी आपसे कैश नहीं मांगेगा किसी काम के लिए, यानी reduce corruption. Next high transparency, यानी इसमें स्वच्छता होगी, अच्छी तरह क्लियर होगा कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना। Increase convenience, growth of GDP, direct participant of constitution, reduction overall cost, यानी आपका टाइम बचेगा, आपका आने जाने का खर्चा बचेगा, बहुत सारी चीजें हैं ई गवर्नेंस है जब आप घर बैठे बैठे गवर्नमेंट आपके पास आती है। अब नेक्स्ट है आपका India IT act 2000, information technology act.
तो गवर्नमेंट ने आपके लिए एक आईटी एक्ट क्रिएट किया था, तो वो आईटी एक्ट क्या है देखते हैं। द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 और any legislation in the country does not describe or mention the term cybercrime. It can be globally considered as the glamour face of technology. The only difference between the traditional crime and cybercrime is that the cybercrime involved in crime related to computer. यानी जो क्राइम होते हैं वो इसके अंदर मेंशन किया गया है आईटी एक्ट 2000 के अंदर की cyber crime क्या होता है, ट्रेडिशनल क्राइम क्या होता है और हम cyber crime को कैसे मेन क्राइम के अंदर इंक्लूड करते हैं। नेक्स्ट साइलेंट फीचर्स ऑफ आईटी एक्ट, यानी साइलेंट फीचर्स क्या क्या हैं। दूसरे देखिए इसके अंदर digital signature has been replaced with electronic signature to make it a more technological act. Next, it elaborate on offense, penalties and branches. It outlines the justice dispensation system for cybercrime. It defined is a new section that cyber cafe in any facility for where the access to the internet is offered by any person in the ordinary course of business to the member of public. तो ऐसे बहुत सारे फीचर्स हैं जो जो यूजर है उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बनाया गया है, अपनी सिक्योरिटी के अकॉर्डिंग क्रिएट किया गया है। तो इसके अंदर आता है डिजिटल सिग्नेचर क्या होते हैं। तो डिजिटल सिग्नेचर आपने बैंकों के अंदर साइन किए होंगे बहुत, तो साइन, तो बैंकों में जो साइन होते हैं वो फ्रॉडली कई जने चुरा कर साइन करके आपके अकाउंट से पैसे निकाल सकते हैं। तो उनसे सेफ्टी के लिए गवर्नमेंट ने आईटी एक्ट के थ्रू डिजिटल सिग्नेचर सिस्टम बनाया। डिजिटल सिग्नेचर में क्या होता है कि आप अपने साइन को ऑथेंटिकेट साइन होते ही है, आप अपने साइन को करके आप किसी भी ऑफिस, बैंक इन सब में देते हैं। अब वो क्या कहते हैं, इसको स्कैन करके डिजिटली कन्वर्ट करके अपने पास स्टोर कर लेते हैं। कभी भी आप साइन करते हैं तो वो मेजर करता है कि क्या ये साइन आपके ही है। तो देखिए जब आप करते हैं तो साइन, तो साइन को चेक करते हैं कि क्या ये साइन आपके ही है। अगर साइन आपके नहीं है, अगर 19-20 हुआ या कोई उनको फ्रॉड लगा तो वहीं पे वो कहेंगे कि आप वापस से साइन कीजिए या फिर आपको वो कैच कर सकते हैं। तो इसे हम बोलते हैं डिजिटल सिग्नेचर। इससे क्या होता है, आपके जो सिग्नेचर फ्रॉड होते हैं वो खत्म हो जाते हैं। नेक्स्ट है आपके electronic signature. What is the meaning of electronic signature? Electronic signature के अंदर क्या होता है कि जब भी आपसे कोई भी टास्क किया जाता है या कोई परचेज करते हैं कोई सामान, तो वो आपसे साइन कराते हैं हैंड टू हैंड। तो वो साइन करके, जैसे आपके घर में कोई पार्सल आता है तो वो साइन मांगते हैं, मांगते हैं ना कागज पे, ठीक है, आप साइन कीजिए तब आपको स्पीड पोस्ट, रजिस्ट्री या कोई पार्सल आपको प्रोवाइड किया जाएगा, अदरवाइज वो मना कर देते हैं। तो कागज को सेव करने के लिए, पेपर को सेव करने का इलेक्ट्रॉनिक साइन होने लग गए, तो वो इलेक्ट्रॉनिक साइन डायरेक्ट सर्वर के पास पहुँच जाते कि हाँ ये आपके पास, ये आपका ही है सामान जो भी है। तो इसके अंदर होता है ई सिग्नेचर या electronic signature is a legal way to get consent और approval on electronic document और form. This is the electronic signature. Next है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, वायरस। यानी वायरस की फुल फॉर्म क्या था? Vital information resource under siege. ये वायरस का कंप्लीट नेम है, अगर एक्सपेंडेड हो तो भी आप यही बोलेंगे कि क्या है। नेक्स्ट क्या चीज होती है, तो वायरस भी एक सॉफ्टवेयर होता है, वायरस भी एक प्रोग्राम होता है छोटे छोटे। तो computer virus is a type of computer program that when executed replicate itself by modifying other computer program and inserting its own code. तो वायरस क्या करता है, सिस्टम के जो फाइल है उनको करप्ट करता है। तो देखिए आपके सिस्टम में बहुत सारे वायरस है, ये पिक नहीं है वायरस है, ठीक है। तो ये क्या सिस्टम को करप्ट कर देते हैं। तो ये बूमर वायरस है, ठीक है, ये रिप्लिकेट वायरस है, यानी एक ही फाइल को बार बार रिप्लेस करता रहता है, ठीक है। ये कभी भी कोई फाइल खोलो तो हमेशा कैट ओपन होता रहता है। तो ये सारे वायरस है। तो वायरस के हम टाइप देखते हैं, टाइप ऑफ वायरस। तो इसके अंदर देखते हैं, पहला वायरस है malware. Malware is a short for malicious software. Malware is the name that they given any type of software that could harm computer system, interface with the gather and user data, or make the computer perform action without the owner and knowledge or permission. यानी ये जो वायरस होते हैं ये क्या करते हैं, बिना परमिशन के ही सारे काम या आपकी फाइल को इन्फेक्ट कर देते हैं, और ये क्या करते हैं, आपके सिस्टम को स्लो कर देते हैं। नेक्स्ट है आपका ट्रोजन हॉर्स। ये सबसे डेंजरस वायरस होता है। ये क्या करता है कि आपके सिस्टम में डुप्लीकेट फाइलों को क्रिएट करता है। एक ही फाइल होती है, उसकी डुप्लीकेट डुप्लीकेट एग्जीक्यूट फाइल बना देता है, और वो क्या करता है, आपके उसमें से जितनी फाइल है वो करप्ट हो जाती है और फाइल वो ओपन नहीं होती, और ये आपके क्या सिस्टम के पूरे डेटा को लॉस कर देता है। नेक्स्ट है आपका वॉर्म। वॉर्म भी एक वायरस होता है जो पीस ऑफ मिलिशियस सॉफ्टवेयर होता है दैट रिप्लिकेट सेल्फ, यानी खुद को भी डुप्लीकेट बनाता रहता है फाइलों को और Network स्प्रेड करता रहता है, एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में स्प्रेड करता रहता है। स्पाईवेयर, स्पाईवेयर एक टाइप का वायरस है। ये क्या होता है, इसे कहते हैं जासूस वायरस। जासूसी जासूसी करता है, आप किसी के सिस्टम में घुस जाता है तो उससे किसी ने इंफॉर्मेशन अगर वायरस इंसर्ट कराया है तो वो उनमें से इंफॉर्मेशन निकाल के दूसरे के पास सेंड आउट कर देता है। तो spyware is a software that का add In gathering information about the person or organization without their knowledge, या बिना किसी परमिशन की इंफॉर्मेशन को चुरा लेता है। Spyware can monitor and log the activities that perform the target system like log keystroke and gather credit and other information. ये इंफॉर्मेशन को निकालता है। नेक्स्ट है एडवेयर। ये क्या है? ये भी एक वायरस है, वायरस नहीं बोल सकते, लेकिन ये क्या करता है, विदाउट परमिशन आपके पास सिस्टम में वायर एडवर्टीजमेंट आता रहता है, एडवर्टीजमेंट इंसर्ट होते रहते हैं जो आपको नहीं चाहिए। जैसे आपके मोबाइल में मैसेज आते हैं, वैसे ये भी एक टाइप का वायरस है। A lot of freeware use adware but not always the malicious way, यानी कोई ऐसा नहीं कि आपको नुकसान पहुंचाते, बस आपके सिस्टम को फुल कर देता है। नेक्स्ट है रैंसमवेयर। रैंसमवेयर क्या करता है? It is a malicious software. ये क्या करता है, आपके सिस्टम को हैक कर लेता है और आपके सिस्टम को लॉक कर देता है। और ये जो आपका जो क्रैकर्स होते हैं, आपको पर, वो कहते हैं कि अगर आप रैंसम नहीं दोगे तो हम क्या कहते हैं आपके सिस्टम में से डेटा को डिलीट कर देंगे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो हमें क्या करना पड़ता है, क्रिमिनल एक्टिविटीज में इसको काउंट किया जाता है। तो ये रैंसम मांगते हैं और रैंसम आप देते हैं तब ये आपके सिस्टम को रिलीज करता है। तो आज के लिए इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for it.